Hello friends, और फिर से सौत है आप लोगों का आपके अपने चैनल Loan Help India में और आज के इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे टूप loan application के बारे में काफी लोगों ने इस application से loan लिया है और मुझे लगतार message कर रहे थे कि अगर इस application का repayment नहीं करते हैं या फिर loan लेकर ये लोग जिस amount को वापस मांगने क्या वो amount pay करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए आज का ये वीडियो आप लोग लिए काफी खास है क्योंकि मैं आपको आज के इस वीडियो में बताऊंगा कि अगर आपने इस application से loan लिया है तो ये application से आपको छुटकारा कैसे मिल सकता है वो भी काफी आसानी से तो दोस्तों वीडियो को करेंगे शुरू और वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए है और अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया है और दूसरी application Chinese loan application और ये application आती है दोस्तों Chinese loan application के category में यानि कि ये एक fake loan app है और इसके जितने भी दावे हैं कि आपको 50,000,000,000 रुपे का loan कम से कम interest rate पे provide किया जाएगा ये सब के सब दोस्तों fake दावे हैं इसमें कोई भी सचाइब नहीं है अगर आप इससे loan के लिए apply करते हैं और loan का amount अगर आपके account में आ जाता है ये account में amount नहीं भी आता है फिर भी ये application वाले क्या करेंगे आपको repayment करने के लिए बोलेंगे वो भी सिर्फ और सिर्फ साथ दिनों बात यानि कि ये एक तरह की 7 days loan application है या फिर Chinese application है और ऐसे applications खास पर play store पर होती है सिर्फ और सिर्फ आपके data को collect करके और उसको बेचने के लिए आपके साथ बड़ा से बड़ा fraud करने के लिए तो ऐसे application से आपको छुटकारा कैसे मिलेगा 2 loan application जो play store पर है इस application का repayment ना करने के case में जो आपके उपर ये लोग कारवाई करते हैं वो है कि आपके contact list को hack कर लेते हैं जब आप इस पर sign up करते हैं फिर आपको blackmail करेंगे कि आपके contact list पर आपकी मौर्ट करके फोटो गंदी-गंदी भेजने की धमकी देंगे तो आप इससे बाहर कैसे आ सकते हैं तो इसके लिए मैं अभी आपको दो ऐसे steps बताऊंगा जिनको follow करके आप 100% ऐसी application से जिन्दगी भर के लिए छुटकारा पा सकते हैं तो कौन से ऐसे दो steps है वो जानने से पहले हमारे channel को subscribe पड़के बेल एकन को प्रेस करके रखे ताकि ऐसे interesting videos future में भी आप देख सकें तो first step में आपको क्या करना है कि इस application को अपने फोन से जल से जल uninstall कर दीजे uninstall नहीं करते तो फिडिए application आपकी gallery को भी hack करके और आपको और दादा नुकसान पहुचा सकती है साथ में आपकी bank details और personal data को भी hack किया रहा सकता है इस application के द्वारा क्यूंकि यह एक तरह की Chinese application है और fake loan app है और ऐसी applications को अपने phone में रखना काफी ज़्यादा खतरनाक भी है तो application को delete करने के बाद जो second step है वो भी काफी important है जो आपको सुनना ही चाहिए वो यह है कि यह लोग loan वापसी के लिए आपको WhatsApp में message करते हैं या फिर contact पर call करते हैं तो इन दोनों cases में आपको क्या करना है कि अपने WhatsApp नमर को और साथ ही में जो आपके contact पर call कर सकते हैं जिससे आपने sign up किया है उन दोनों को बंद करना है और बागी अपने contact को जांकारी दे दिजीए कि आपके साथ किसी पराइर क्या है औरि बाहर के number से अगर मैसेज जाता है तो उस message का reply ना करके उस को बंद कर दिया जाए उस ब्लोग कर दे जाए यह बात अपने contact को भी रूब भी सकते हैं तो इन सभी से बचने के लिए जो मैंने आपको दो स्टेप्स बताए हैं उन दोने स्टेप्स को फॉलव किजिए और इस अप्रिकेशन से हमेशा के लिए छुटकाड़ा पाईए इसे के साथ वीडियो पसंद आया वो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा साथ ही में चैनल पर अगर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए मिलने का ये वीडियो में बहुत जल्द